जय श्री कल्कि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज के समय में परिस्थितियाँ लगातार बदलती चली जा रही हैं। एक ही झटके में इंसान आ भी रहा है और चला भी जा रहा है और पीछे परिवार वाले रोते बिलखते रह जा रहे हैं। कब कहाँ से कैसे कौन सी घटना दर्दनाक घट जा रही है किसी को नहीं पता, लेकिन जो देखने वाले समझने वाले वो तो समझ रहे हैं, लेकिन बाकी लोग उड़ा रहे हैं खिल्ली, क्योंकि उनके साथ ये दर्दनाक घटना नहीं घट रही है। लेकिन जब भी कोई घटना घटती है प्रकृति के द्वारा इस संसार में, तो उसके पीछे छिपा होता है खास संदेश हर एक के लिए। अगर जिसने समझ लिया उनके जीवन में, उनके कार्यों में होता है महापरिवर्तन, लेकिन जो नहीं समझ पाता है फिर उसके नसीब में आ जाती है ठोकरें। आने वाला समय 2025 कुछ इसी ओर संकेत दे रहा है। भगवान कल्कि का आया संदेश अपने हर एक भक्त के लिए भगवान कल्कि भेज रहे हैं संदेश। 2025 वो साल जिसके द्वारा लोगों को नज़रिया जीवन के प्रति और संसार के प्रति उनके देखने का नज़रिया बदलेगा, यानी सोच में महापरिवर्तन। युग परिवर्तन में एक ऐतिहासिक कदम 2025 रखने जा रहा है। इतनी जल्दी युग परिवर्तन होने वाला नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं से शुरुआत तो करनी ही पड़ेगी, तो ही जाकर आगे खत्म होगा कलयुग और उसके पश्चात आएगा अगला युग। लेकिन उसकी जो शुरुआत हो रही है, अब जो स्टार्ट हो चुकी है, उसमें भी अलग-अलग चरण हैं। पहला चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण भगवान कल्कि ने बांट दिया है। हर एक वर्ष को एक नए रूप में और हर एक वर्ष के लिए एक नया रोल दे दिया गया है। भगवान कल्कि का एक खास संदेश उनके भक्तों के लिए जो कि वास्तव में सेफ रहना चाहते हैं, वास्तव में खुद आध्यात्मिक राह पर चलना चाहते हैं और भगवान से जुड़े रहना चाहते हैं, उनके लिए यही खास संदेश। जैसा मैंने पहले कहा कि दुनिया में लोगों को अपनी सोच में परिवर्तन एक महसूस होगा 2025 से, और खुद के जीवन को देखने का जो नज़रिया है वो एवं संसार को देखने का नज़रिया, उसमें भारी परिवर्तन होगा 2025 से, जब 29 मार्च 2024-5 को भगवान शनिदेव अभी कुंभ राशि में वो डायरेक्ट हो गए हैं, यानी मार्गीय हो गए हैं, लेकिन इसके पश्चात वो पहुंचेंगे मीन राशि में। मीन राशि यानी जलीय राशि, जल तत्व की राशि, यानी जल से कोई आपदा होने वाली है 2025 में, बहुत बड़ी आपदा जिनके कारण लोगों के जीवन पर बड़ा खतरा मंडरा रहा है। एवं 2025 में 29 मार्च के दिन ही, जिस दिन शनिदेव जाएंगे मीन राशि में, उसी दिन सूर्य ग्रहण भी पड़ रहा है एवं छह ग्रहों की युति। ये सारी चीज़ें संकेत जो दे रही हैं एक ऐतिहासिक बदलाव का। 2025 उस महापरिवर्तन को न्योता देने जा रहा है जिसके लिए आज भी दुनिया तैयार नहीं है। लेकिन जो भगवान से जुड़े लोग हैं, जो भक्तगण हैं, भगवान हमेशा अपनी टीम के द्वारा, अपने एंजल्स के द्वारा उनकी रक्षा करते रहते हैं और उन तक पहले ही अपनी दिव्य वाणी के द्वारा किसी न किसी माध्यम से संकेत भी पहुंचा देते हैं। आज मैं अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों को यही संकेत भगवान कल्कि जो देना चाह रहे हैं, जो उनका मैसेज है, वही दे रही हूँ कि 2025 के लिए क्या तैयारी हो चुकी है, क्योंकि 2025 विनाशकारी साल साबित होने जा रहा है। जिस प्रकार की 2020, 2020 के पश्चात लोग कोरोना को धीरे-धीरे भूलते चले गए, लेकिन फिर से एक बार वही बातें, एक फिर से एक बार ऐसी महामारी जिसके लिए दुनिया आज तैयार नहीं, एक फिर से एक बार सुनामी, अभी ऑलरेडी हमलों की सुनामी चल रही है। जी हाँ, इजराइल और ईरान, रशिया और यूक्रेन, हमलों की सुनामी जो चल रही है, ये सुनामी आगे जल, आगे चलकर जल की सुनामी में बदलने वाली है, बीमारी की सुनामी में बदलने वाली है, प्राकृतिक आपदाओं की सुनामी में बदलने वाली है। और ये जो सुनामी आएगी 2025 में, न जाने कितनों को अपने साथ बहा कर ले जाएगी, न जाने कितने लोग इस धरा को अलविदा कह देंगे। लेकिन अगर हम तैयारी पहले से कर लें, आने वाले संकेतों को समझते हुए, प्राकृतिक आपदाएं अपना कार्य करेंगी समय पर। फाइव एलिमेंट्स का अटैक ऑलरेडी आप देख रहे हैं at the present moment. Fire element कितना ज़्यादा है, हर जगह अग्नि तांडव के कारण मौतें हो रही हैं।
भीषण संग्राम छिड़ा हुआ है धर्म युद्ध में, लेकिन इस धर्म युद्ध का भीषण परिणाम जो है वो देखने को मिलेगा 2025 से। असुरों का होगा खात्मा बहुत बड़े महापरिवर्तन के द्वारा, और लोगों की आंखें जो अब तक बंद पड़ी हुई हैं खुलनी शुरू हो जाएंगी। वो आवाज़ जो अब तक दबी हुई है वो उठनी शुरू हो जाएंगी। लोग खुद अपना बचाव करना सीख जाएंगे, लोग भगवान से जुड़ना शुरू कर देंगे। लेकिन भक्तों के लिए ये चेतावनी मेरे वीडियो के द्वारा इसलिए मैं दे रही हूँ ताकि आने वाले समय में मंत्रोच्चार के द्वारा भगवान से जुड़कर, अपने आराध्य से जुड़कर अपने लिए एक सुरक्षा कवच ले लें, ताकि कर्मों का बंधन जो हर एक को काटना ही है, कर्मों का जाल जो हर एक कोई आज उसमें उलझ कर रह गया है, उससे कहीं ना कहीं मुक्ति की प्राप्ति हो सके। तो आने वाले समय में बीमारी अलग, प्राकृतिक आपदाएं अलग, और इस तरह से युद्ध के जो महायुद्ध में बदलेगा। अभी जो युद्ध चल रहा है क्योंकि न्यू न्यू फ्रंट्स खुलेंगे, प्लस जो राशियां हैं वो आपस में अलग ही प्लानिंग करके बैठी हुई हैं। गुरुदेव, शनिदेव, मंगलदेव, राहु केतु जो छाया ग्रह हैं, इन सब का उत्पात 2025 में देखने को मिलेगा। और 2025 का वो साल ऐतिहासिक कालखंड साबित होगा इस डिकेड का। जिस प्रकार 2020 को लोग नहीं भूले हैं, उसी प्रकार 2025 भी लोगों के लिए अविस्मरणीय बन जाएगा। वो साल, वो कालखंड ऐसा आ रहा है, विनाशकारी कालखंड, जिसके लिए शायद इंसान अब तक तैयार नहीं हो पाया है। हर कोई सोच रहा है कि साल आएगा, 2024 जैसे आया और बीतने के कगार पर है, 2025 भी आएगा और बड़ी आसानी से पार कर लेंगे। लेकिन 2025 से जो विनाशकारी खेल स्टार्ट होगा वो 26 और 27 जाते जाते और अधिक विध्वंसकारी बनता चला जाएगा। 25 बीता इसका मतलब खेल खत्म नहीं होगा। ये 25, 26, 27, 3 साल तो बेहद अहम है। तो युग परिवर्तन के इस अंतिम पड़ाव में 2025 भी एक महत्वपूर्ण रोल अदा करने जा रहा है। यदि आप लोग संभल गए, भक्तगण संभल गए, तो फिर उनके लिए भी अच्छा है। सिर्फ आपको इतना ही करना है कि अपनी सोच को सही रखना है, अपने आचार व्यवहार को सही रखना है, अपने कर्मों को हर पल चेक करते रहना है, अपने आराध्य से जुड़े रहना है और 24 आवर्स में सोने से पहले याद कर लेना है कि दिन भर में कहीं कुछ आपने गलत कार्य तो नहीं किया, और यदि हो गई तो गलती हो गई, माफ़ कर दीजिए प्रभु, माफ़ी भी मांग लेनी है और अपने आप को surrender कर देना है, क्योंकि अब जो सिचुएशंस है वो आउट ऑफ कंट्रोल है। सिर्फ हमारी सोच से कुछ नहीं होगा जब तक हम लोग अपने आप को surrender नहीं करेंगे। तो 2025 के साल के लिए भगवान कल्कि का बहुत बड़ा सांकेतिक एक उनकी भविष्यवाणी आई है, जो मैंने अब तक आप लोगों को पहुंचाती मैं रही हूं और इस वीडियो के द्वारा भी पहुंचा रही हूं। Thank you very much for watching my video.